हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे चैनल SMART STUDY में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर 76 करेंगे, जो कि class 6to8 के लिए है। बेटा ये worksheet 6 7 8 के लिए कॉमन है, आप लोग इसे कर, सभी बच्चे इसको करेंगे और इसके साथ आपने जो इसके अलग से कॉपी बनाई है उसमें करेंगे, या फिर इस वर्कशीट को जो आज की वर्कशीट है इसे साइंस की कॉपी में कर सकते हैं आप। ये वर्कशीट बेटा 1 अक्टूबर 2020 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले बच्चे प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट। रोहन पहली बार शहर अपने चाचा जी के घर आया था। यहाँ उसने सड़कों पर दौड़ती हुई बहुत सी गाड़ियाँ देखी। वह कार में घूमने निकले। रास्ते में चाचा जी ने गाड़ी रोककर पेट्रोल भरवाया। रोहन ने पूछा, चाचा जी पेट्रोल कहाँ से आता है? रोहन ने क्या पूछा बेटा? रोहन ने पूछा कि चाचा जी पेट्रोल कहाँ से आता है। आगे देखिए क्या कहते हैं। रोहन के, रोहन ने पूछा चाचा जी पेट्रोल कहाँ से आता है? चाचा जी ने बताया पेट्रोल एक काले रंग के गाढ़े तेलीय द्रव से मिलता है जिसे हम पेट्रोलियम कहते हैं। एक बार फिर, पेट्रोल एक काले रंग के गाढ़े तेलीय द्रव से मिलता है जिसे हम पेट्रोलियम कहते हैं। यह एक प्राकृतिक ईंधन है, इसे कच्चा तेल भी कहा जाता है। इसे क्या कहते हैं? ये क्या है? एक प्राकृतिक ईंधन, हमें प्रकृति से मिलता है इसलिए हम इसे प्राकृतिक ईंधन कहते हैं और ये इसे कच्चा तेल भी कहा जाता है। यह प्राचीन समय से भी पहले के मृत समुद्र जीवों के विशेष परिस्थितियों में अपघटन से बनता है। तो प्राचीन, आज से बहुत समय पहले जो पेड़ पौधे ये सब मिट्टी में दब गए थे, पानी के अंदर जो दब गए थे, समझ रहे हैं, तो उन समुद्री जीवों के विशेष परिस्थितियों में अपघटन से उनको बहुत टाइम तक जब वो वहाँ पे मिट्टी में पानी के अंदर दबे रहे तो उनका अपघटन हुआ। सूक्ष्म जीवों द्वारा क्या हुआ, उनका अपघटन हुआ और उस अपघटन से पेट्रोलियम बनता है। पेट्रोलियम से मिट्टी का तेल, पेट्रोल, संपीड़ित प्राकृतिक गैस सीएनजी, देखो यहाँ पे याद करना, संपीड़ित प्राकृतिक गैस सीएनजी, डीजल, द्रवीकृत पेट्रोलियम गैस, द्रवीकृत पेट्रोलियम गैस एलपीजी, जो कि घर में खाना बनाने के काम आती है, जैसे अनेक उत्पाद प्राप्त किए जाते हैं। सीएनजी का उपयोग वाहनों में किया जाता है। तो बेटा यहाँ पे आपको ये दो बातें याद रखनी है कि जो सीएनजी की और जो सीएनजी और एलपीजी की फुल फॉर्म, तो सीएनजी की फुल फॉर्म क्या है? संपीड़ित प्राकृतिक गैस, और एलपीजी की द्रवीकृत पेट्रोलियम गैस। ये दो नेम आपको बहुत अच्छे से याद होने हैं। तो एलपीजी क्या होता है बेटा, जो घरों में गैस आता है ना सिलेंडर, उसमें हम जो यूज़ की जाते हैं उसे हम द्रवीकृत पेट्रोलियम गैस कहते हैं, ठीक है। और सीएनजी, सीएनजी से तो आपको पता है आजकल सीएनजी से वाहनों में भी प्रयोग किया जाता है। आइए अब इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं।
देखिए क्या लिखा गया है, पेट्रोलियम को बनाने में लाखों समय, लाखों साल का समय लगता है। ऐसा नहीं होता कि आज कोई जीव, जैसे देखो जीव की, किसी भी समुद्री जीव की मृत्यु होगी, वो नीचे की तरफ जाएगा, बॉटम पे जाएगा और क्या होगा, वहाँ दब के रह जाएगा। ऐसा नहीं कि इसको बहुत ईजिली बन जाता है, इसको बनने में लाखों साल का समय लगता है। हमें सोच समझकर पेट्रोल का इस्तेमाल करना चाहिए। पेट्रोल बचाने के लिए लाल बत्ती पर गाड़ी के इंजन को बंद करना, कम दूरी पर तय करने के लिए पैदल या साइकिल का प्रयोग करना इत्यादि। तो हमें क्या करना है बेटा, देखो अगर हम पेट्रोल को बहुत ज़्यादा यूज़ करेंगे तो एक टाइम ऐसा आएगा कि पेट्रोल क्या हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। इसीलिए हमें इसका प्रयोग क्या करना चाहिए, सावधानी पूर्वक करना चाहिए। ठीक है, जैसे गैस ऑयल देखो, diesel fuel, jet fuel, heavy fuel, liquidised petrol, LPG, other petrol, ये सब किससे मिल रहे हैं हमको, पेट्रोलियम से मिल रहे हैं। तो आइए देखते हैं, अब क्वेश्चन आंसर करते हैं बेटा आज की वर्कशीट के। सीएनजी और एलपीजी का पूरा नाम बताइए और इनका उपयोग लिखिए। तो बेटा आपके यहाँ पे बहुत अच्छे से दिया गया है, देखो ये रहा। सीएनजी का पूरा नाम क्या है बेटा, संपीड़ित प्राकृतिक गैस। ठीक है, उसके बाद फर्स्ट आप ये लिख देंगे, सेकंड लिखेंगे एलपीजी। एलपीजी का क्या लिखेंगे आप, द्रवीकृत पेट्रोलियम गैस, ये सेकंड हो जाएगा। और इनका उपयोग क्या हो जाएगा, देखो इसके साथ आप उपयोग लिख दीजिएगा। एलपीजी का प्रयोग क्या है, जो घर में खाना बनाने के काम आती है। ठीक है, और संपीड़ित प्राकृतिक गैस का क्या हो जाएगा, सीएनजी का उपयोग वाहनों में किया जाता है। तो समझ आया? तो आपको करना क्या है एक बार फिर बताती हूँ बेटा। पहले ये लिखना है आपको एलपीजी और इसका उपयोग लिख देना है, सीएनजी का उपयोग वाहनों में किया जाता है। उसके बाद आपको ये लिखना है द्रवीकृत पेट्रोलियम गैस एलपीजी जो घर में खाना बनाने के काम आती है। ठीक है स्टूडेंट, तो इसको अलग से लिखवाने की जरूरत नहीं क्योंकि बहुत अच्छे से यहाँ पे दिया गया है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं स्टूडेंट। हम पेट्रोल को कैसे बचा सकते हैं, कुछ उपाय सुझाइए। तो देखो ये बिल्कुल अच्छे से दिया गया है। पेट्रोल बचाने के लिए लाल बत्ती पर गाड़ी के इंजन को बंद करना, कम दूरी तय करने के लिए पैदल या साइकिल का प्रयोग करना चाहिए। तो ये इसका आंसर हो जाएगा बेटा सेकंड क्वेश्चन का आंसर कि हमें पेट्रोल बचाने के लिए ऐसा नहीं हो कि हम रेड लाइट पे खड़े और हमारे इंजन चल ही रहा है, क्योंकि जब इंजन चल रहा है तो क्या होगा, पेट्रोल यूज़ हो रहा है धीरे धीरे ही। तो हमें क्या करना है, इंजन को बंद कर देना है या अपने बड़ों को बोलना है कि इंजन को बंद कर दो। और अगर दूरी, कम दूरी जगह जाना है, हमें नज़दीक ही कहीं जाना है तो हम पैदल जा सकते हैं या फिर साइकिल का प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है, अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। पेट्रोल बचाने के लिए लोगों को जागरूक करने के लिए एक स्लोगन लिखिए। आपको क्या करना है, पेट्रोल बचाने के लिए एक स्लोगन बनाना है, उसको सुंदर सा कलरफुल करके अपनी कॉपी में लिखना है। तो कुछ एक स्लोगन के एग्जाम्पल मैं आपको दे देती हूँ, आपको जो अच्छा लगेगा आप यहाँ पे वो लिख सकते हैं। तो देखिए बेटा क्या स्लोगन हो सकते हैं। फर्स्ट पे ईंधन बचाओ पर्यावरण बचाओ। फर्स्ट क्या हो जाएगा, ईंधन बचाओ पर्यावरण बचाओ, स्लोगन है ना। सेकंड देखो, ईंधन का है सीमित भंडार, खर्च करने, करने से पहले करो विचार।
खर्च से पहले करें विचार। एक बार देखिए दोबारा, ईंधन का है सीमित भंडार, क्योंकि हमें पता है ना ईंधन सीमित है, खर्च से पहले करें विचार। तो देखो ये आप लिख सकते हैं। थर्ड पे है, ईंधन को हम बचाएंगे, जीवन में खुशहाली लाएंगे। दोबारा देखो, ईंधन को हम बचाएंगे, जीवन में खुशहाली लाएंगे। तो ये तीन स्लोगन है, आप इनमें से कोई भी एक लिख दीजिएगा या आप तीनों लिख दीजिएगा, वो आप पर कर, डिपेंड करता है कि आपको कितने लिखने हैं। मैं एक बार फिर समझा देती हूँ। ईंधन बचाओ, पर्यावरण बचाओ। ईंधन का है सीमित भंडार, खर्च से पहले करें विचार। ईंधन को हम बचाएंगे, जीवन में खुशियाँ लाएंगे। आइए स्टूडेंट, अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यदि पृथ्वी से पेट्रोल खत्म हो जाए तो क्या होगा? कल्पना कर अपने विचार लिखिए। सोचो कि अगर पृथ्वी पर पेट्रोल खत्म हो गया तो क्या होगा बेटा। देखो सबसे पहले हमने भी देखा कि जो वाहन है, जितने भी यातायात के साधन, उनके लिए हमें किसकी ज़रूरत होती है, पेट्रोल की ज़रूरत होती है। तो अगर पेट्रोल ख़त्म हो जाता है, ईंधन ख़त्म हो जाता है तो क्या होगा, यातायात के साधन ही ठप हो जाएंगे, यातायात के साधन नहीं चलेंगे। जब यातायात के साधन नहीं चलेंगे तो हमारा सोचो एक जगह से दूसरी जगह जाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। मतलब देखो ना फ्लाइट चल पाएंगी, ना बसें चल पाएंगी, ना कारें चल पाएंगी, कुछ भी यातायात के साधन नहीं चल पाएंगे, जिससे कि क्या हो जाएगा, हम लोगों का जीवन अस्त व्यस्त हो जाएगा। इसके अलावा सेकंड क्या है, देखो हमने पढ़ा था, हमने पढ़ा था कि आप पता घर में जो सिलेंडर आता है वो भी क्या है, एक, एक पेट्रोलियम ही है। तो उससे क्या होगा, घर का खाना नहीं बन पाएगा। ठीक है, यहाँ पे पेट्रोल दिया, अगर हम पेट्रोलियम की बात करते हैं तो उससे क्या होगा, घर का खाना नहीं बन पाएगा। इसके अलावा जितना भी मशीनी वर्क है वो सब यहाँ पे नहीं हो पाएगा, क्योंकि बहुत सारी मशीनों में डीजल पेट्रोल इस टाइप से डलता है, जिससे कि क्या होगा, घर जो मशीनी वर्क, जो मशीनी काम होता है वो नहीं हो पाएगा। तो आइए बच्चे इसका आंसर हम करते हैं। तो देखिए बेटा इसका आंसर क्या होगा, अगर पृथ्वी पर पेट्रोल ख़त्म हो गया तो बहुत कुछ ख़त्म हो जाएगा, यातायात के साधन नहीं चल पाएंगे, जिससे हम एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा पाएंगे, क्योंकि यातायात के साधन नहीं चल पाएंगे, पेट्रोल नहीं होगा तो हम एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा पाएंगे। सभी मशीनी कार्य रुक जाएगा, जितना भी मशीनी कार्य है ना लगभग वो क्या होगा, रुक जाएगा। देखो अगर एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा पा रहे हैं तो ना हम कोई काम कर जाएंगे, ना हम कुछ कर सकेंगे। तो बेटा इसीलिए हमें इन पेट्रोल को या जो भी ईंधन है इसे हमें सावधानी पूर्वक यूज़ करना चाहिए। तो बेटा आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.